स्टूडेंट्स, Practical में हम आगे बढ़ते हुए, जहाँ हम स्केल क्या होता है, उनकी क्या आवश्यकता है और उनके कौन-कौन से प्रकार हैं, इस चैप्टर को कंप्लीट करने के बाद अब हम Practical फ़ाइल में कैसे काम शुरू करना है उस पर आते हैं। तो पहला चैप्टर है हमारा सिंपल ग्राफिकल स्केल यानी साधारण आलेखी मापनी। इसको कैसे हमें बनाना है आज हम ये देखेंगे। तो आप Practical फ़ाइल, मैंने पहले भी कहा है, आप ले लीजिए, बी ए लेवल की मार्केट में आपको अलग से उपलब्ध हो जाएगी, उसको ले लीजिए। और एक तरफ लाइन के कागज़ होंगे जिस पे आप उसके बारे में मापनी क्या है, एक तरफ उसके बारे में उसके टाइप्स शॉर्ट में लिखेंगे और फिर हम साधारण आलेखी मापनी का टॉपिक डाल करके फिर एक एक क्वेश्चन को हम डील करेंगे, उसकी रचना विधि लिखेंगे और उसके क्या, किस तरह से उस, उसको कंस्ट्रक्ट किया जाता है, कैसे उसे बनाया जाता है, इनको हम देखेंगे। तो आज हम बात करते हैं साधारण आलेखी मापनी की। <clears throat> देखिए, सबसे पहले बहुत एक सिंपलेस्ट एग्जाम्पल मैंने आपके सामने लिया है कि एक सेंटीमीटर या एक अनुपात सौ आर एफ की बात अगर करें तो अगर इसे कथनात्मक में बदलें तो एक सेंटीमीटर बराबर एक मीटर, एक मीटर में सौ सेंटीमीटर होते हैं, इसीलिए तो जिसमें हम डेसीमीटर पढ़ सकें, जिसमें मैक्सिमम डिस्टेंस छः मीटर हो और जिसपे चार मीटर छः डेसीमीटर शो किया जा सके। तो ये बहुत सिंपल मापनी है। हम ये देखें कि इसे बनाना कैसे है। देखिए, आलेखी मापनी आप मानचित्र में भी कई बार देखते हैं, मानचित्र में कॉर्नर में दी हुई होती है। इसमें कुछ विशेष बातें आप ध्यान रखें। सर्वप्रथम ये जानने का प्रयास करेंगे कि आरएफ क्या दिया हुआ है हमें। आरएफ दिया हुआ है एक सेंटीमीटर बराबर एक मीटर, यानी कि एक अनुपात सौ भी कह सकते हैं हम इसको। तो अगर एक अनुपात सौ है, यानी अगर धरातल पर दो बिंदुओं के बीच की दूरी एक मीटर है तो उन्हीं दोनों स्थानों के बीच की दूरी मानचित्र पर है एक सेंटीमीटर। और ये बात भी आप मान के चलिए कि साधारण आलेखी मापनी का एक बहुत महत्वपूर्ण नियम है कि जो मापनी बनेगी उसकी लंबाई सेंटीमीटर में पंद्रह सेंटीमीटर या सोलह सेंटीमीटर जो भी राउंड में आएगा, और अगर इंचेस में है तो पाँच या छः इंचेस मैक्सिमम इसका इस, इस लंबाई का कंस्ट्रक्ट किया जाएगा। ये बात मान के चलिए। इसका कारण ये है कि मापनी बहुत छोटी होगी तो भी, या मापनी बहुत बड़ी होगी तो भी। और दूसरा इसका महत्वपूर्ण जो नियम है, उस मापनी के पाँच या छः टुकड़े, छः हिस्से, यहाँ पर आप देख रहे हैं इस मापनी के, यहाँ पर आप देखिए, इस आलेखी मापनी के इस तरफ, यानी कि एक, दो, तीन, चार और पाँच और पहला टुकड़ा छः, यानी कि छः टुकड़े, छः हिस्से किए गए हैं। पहले इधर जो राइट की तरफ, राइट कॉर्नर में जो महत्वपूर्ण बड़ा मेजर डिवीजन है वो लिखा जाता है, और इसके लेफ्ट कॉर्नर में जो इस हिस्से के एक भाग में जितने सब डिविजन्स होते हैं वो यहाँ पर लिखा जाता है। ये बात ध्यान रखिए, जैसे एक मीटर में दस डेसीमीटर हैं तो यहाँ पर दस डेसीमीटर कहें या एक मीटर कहें, दोनों बात एक ही होती है। तो इसीलिए यहाँ पर इसका छोटा सब, नेक्स्ट इससे जो छोटा सब डिवीजन है वो डेसीमीटर प्रदर्शित किया गया है। ये एग्जाम्पलीफाई किया गया है इसमें आपको, ताकि आप समझ सकें कि कैसे आपको, देखिए कई बार एक चीज़ और मैं बताना चाहूँगी, कई बार स्टूडेंट्स प्रैक्टिकल फाइल बना के लाते हैं, बहुत ही मोटी स्केल बना देते हैं, वो बात आप विशेष ध्यान रखिए, मोटी स्केल आपको नहीं बनानी है। आपने कभी मानचित्र में गौर करें, आप ऑक्सफोर्ड के जो स्कूल एटलस मैप है उनमें आप खोल करके देखिए एक बार। देखिए प्रैक्टिकल में प्रायोगिक जब हम कार्य कर रहे हैं तो हमें एक बात विशेष रूप से ध्यान रखनी है, लॉजिक्स यानी कि कैलकुलेशन शुड बी प्रॉपर, जो कैलकुलेशन हम कर रहे हैं वो सही होनी चाहिए, साथ ही साथ उसमें एक एथनिसिटी मतलब उसमें एक एथनिक सेंस होना चाहिए, उसमें एक सुंदरता, रचनात्मकता भी होनी चाहिए। अगर वो आ, सफाई से किया हुआ कार्य नहीं है तो वो आ, जो पढ़ने वाला है उसे रुचिकर नहीं लगेगा। तो जब हम कहते हैं geography एक विज्ञान भी है और कला भी है, तो विज्ञान in the sense of logic and calculation और कला in the sense of creativity, रचनात्मकता, सुंदरता, प्रेजेंटेशन, तो वो कलात्मकता इसमें बरकरार रखिए। बहुत मोटी मापनी मत बनाइए। इसके लिए मैं आपको सजेस्ट करूंगी इसकी मोटाई, मोटाई आप समझ रहे हैं, जो यहाँ पर आप इसकी ये मोटाई ले रहे हैं, ये मोटाई कई बार बच्चे बहुत इतनी मोटी, इतनी बड़ी बड़ी मोटी लेकर के आते हैं, वो सुंदर नहीं लगती हैं। तो स्केल की जो मोटाई है आप मान के चलिए, बहुत बारीक भी नहीं होनी चाहिए कि उसमें विजिबिलिटी ना हो, आधा सेंटीमीटर या मैक्सिमम एक सेंटीमीटर, एक सेंटीमीटर से कम ही कम रहे तो ज़्यादा खूबसूरत लगेगी वो। तो ये आप इसमें विशेष रूप से ध्यान रखें। तो हमारी जो यहाँ पर बात थी वो थी एक अनुपात सौ या एक सेंटीमीटर बराबर एक मीटर। तो अब अगर आ, हम अगर रिप्रेजेंट करते हैं मानचित्र पर दो बिंदुओं की दूरी, जो कि एक सेंटीमीटर धरातल पर उन दोनों बिंदुओं के बीच की दूरी एक मीटर है, तो अगर हम पाँच या छः सेंटीमीटर का मानचित्र पर निरूपण करते हैं तो धरातल पर उनके बीच की दूरी कितनी हो जाएगी, पाँच। अगर मीटर के बाद अगर हम पाँच सेंटीमीटर लेते हैं, पाँच सेंटीमीटर प्रदर्शित करेगा पाँच मीटर को, सिंपल। तो अब हम यहाँ पर ध्यान रखें कि हम यहाँ पर एक सीधी रेखा पाँच सेंटीमीटर की बनाएँगे। जैसे यहाँ पर छः सेंटीमीटर लिया गया है तो छः सेंटीमीटर की हम सीधी रेखा बनाएँगे और इसके छः ही हिस्से करेंगे। इस छः हिस्से में यहाँ पर से हम डिविजन्स जो करेंगे, एक, दो, इस तरह जो डिविजन्स आपको दिखाए गए हैं इस आधार पर करेंगे। यहाँ पहला डिवीज़न छोड़ करके आप यहाँ पर ज़ीरो, जैसा यहाँ पर लिखा हुआ है, ज़ीरो लिखेंगे और इसके राइट राइट की तरफ आप क्रमशः जैसे लिखा है एक, दो, तीन, चार, पाँच, और चूंकि ये मीटर प्रदर्शित कर रहा है तो यहाँ पर मीटर लिखेंगे और इस एक ये वाला हिस्सा भी एक मीटर का ही है, लेकिन इस एक मीटर में नेक्स्ट यूनिट के कितने डिजिट्स होते हैं, यानी एक मीटर में दस डेसीमीटर हैं, तो यहाँ पर इसके हम चाहें तो दस भाग कर सकते हैं और अगर हम चाहें तो हम यहाँ पर इसमें जो डिविजन्स कर सकते हैं वो दो दो के हिसाब से भी कर सकते हैं। अगर आप इनके पांच हिस्से करेंगे तो दो, चार, छः, आठ और दस, इस तरह से यहाँ पर हम दस लिख करके डेसीमीटर लिख देंगे। नीचे आप यहाँ पर देखिए आर एफ लिखना है, ये कंपलसरी है। और ऊपर जो राइट, जो लेफ्ट कॉर्नर पर हम जो पेज लगा रहे हैं राइटिंग पेज, उसमें आप ये सारा कैलकुलेशन पार्ट इसमें करेंगे। तो ये इस तरह से आपको बनानी है और हम एग्जाम्पल्स देखते हैं। आशा करती हूँ इसमें कुछ आपको आइडिया लगा होगा, इसे और अच्छे से आप दो तीन बार इसको सुनिएगा, तब हम अपने प्रैक्टिकल का काम आप करिएगा। ये एक मापनी है जिसमें दिया है ड्रॉ अ ग्राफिकल मैप, एक स्केल, एक आलेखी मापनी की, साधारण आलेखी मापनी की रचना कीजिए जिसका आर एफ एक अनुपात एक लाख हो, जिसमें डिस्टेंसेस किलोमीटर में पढ़े जा सके। अब चूंकि यहाँ पर आप विशेष बात देखिए कि अगर मानचित्र पर, मैप पर अगर दो बिंदुओं के बीच की दूरी वन सेंटीमीटर है तो सरफेस पर उन दोनों बिंदुओं के बीच की दूरी एक लाख सेंटीमीटर है। इस एक लाख को अगर पहली बात हमें किसमें रीड करना, किलोमीटर में, तो इस एक लाख को हम कथनात्मक में बदलें, यानी किलोमीटर में, एक किलोमीटर में कितने सेंटीमीटर हैं आपको याद होगा एक लाख सेंटीमीटर। तो इसे कन्वर्ट जब हम डिवाइड करेंगे तो it will become one kilometre. अब यहाँ पर जो बात आती है नेक्स्ट, कि अगर हमारा जो आलेखी मापनी का जो हमारा सिद्धांत है वो ये कहता है कि अगर हम 10 या 15 मतलब 15 या 16 सेंटीमीटर की जो बात थी, तो अगर मानचित्र पर दो बिंदुओं की दूरी 15 सेंटीमीटर है तो धरातल पर उन दोनों बिंदुओं के बीच की दूरी एक इंटू पंद्रह, चूँकि यहाँ पर 15 सेंटीमीटर प्रदर्शित कर रहा है तो 15 किलोमीटर हो जाएगी। यहाँ पर दिखाने के लिए चूँकि ये जो कंस्ट्रक्टेड जो कंस्ट्रक्शन बनाने में थोड़ी दिक्कत आती है, इसीलिए जो मैंने लिया है वो यहाँ पर इसमें आप 11 सेंटीमीटर की इन्होंने रेखा ली है और 11 सेंटीमीटर को 11 भाग में बांटा गया है। हालांकि बहुत अप्रोप्रिएट नहीं कही जा सकती, इसका कारण है इसके डिविजन्स ज़्यादा हैं। यहाँ पर आप विशेष जो मैंने आपको कहा है वो ध्यान रखिएगा, पाँच या छः डिवीजन से ज़्यादा नहीं होने चाहिए। तो आप इसको कंस्ट्रक्ट करिए, आप चौदह सेंटीमीटर की एक रेखा खींच लीजिए जिसमें आप सात डिविजन्स कर सकते हैं। सात डिवीजन जिसमें राइट कॉर्नर पर छः और फर्स्ट जो है हमारा वो पहले कॉर्नर पर हो जाएगा। तो दो दो के आधार पर दो चार छः इस तरह से हम इसको चौदह जो दिखाएंगे, चौदह किलोमीटर निरूपित करेंगे, बारह किलोमीटर इधर की तरफ हो जाएंगे और दो जो रिमेनिंग है उसके दो हिस्से करके हम इधर भी दो भाग बता सकते हैं। इस तरह से हमें मापनी बनानी है। ये एक एग्जाम्पल है जो इंच प्रणाली का है। Draw a graphical scale on R F एक अनुपात one lakh, one is to one lakh on which the distances can be read in miles. अब यहाँ देखिए, दो बिंदुओं के बीच की दूरी मानचित्र पर एक इंच है। इन्हीं दोनों बिंदुओं के बीच की दूरी सरफेस पर हमें कथनात्मक में कन्वर्ट करना है। तो अगर हमें माइल्स में कन्वर्ट करना है तो यहाँ पर आप विशेष ध्यान रखिए कि एक लाख बटा तिरसठ हज़ार तीन सौ साठ, क्योंकि एक मील में इंचेस होते हैं तिरसठ हज़ार तीन सौ साठ, इसीलिए यहाँ पर हमने इस तिरसठ हज़ार तीन सौ साठ से भाग दिया। इसे भाग देने पर एक पॉइंट सत्तावन मील आया। इसका मतलब अगर दो बिंदुओं के बीच की दूरी मानचित्र पर एक इंच है तो वास्तव में उन दोनों बिंदुओं के बीच की दूरी एक पॉइंट सत्तावन मील है। इसी तरह जब हम कन्वर्ट करते हैं, क्योंकि हमने देखा पाँच या छः इंच की होनी चाहिए, तो if the distance between two centres on map five inches अगर है तो उन दोनों सेंटर्स के बीच की दूरी इस जो ये हमारा एक को प्रदर्शित कर रहा था उसे हम पाँच से मल्टीप्लाई कर देंगे तो आंसर आ रहा है सात पॉइंट पिचासी माइल्स। अब आप बहुत महत्वपूर्ण यहाँ पर एक बात देखिए, साधारण मापनी का एक और सिद्धांत है। यहाँ पर जो हम यहाँ पर डिजिट्स दिखा रहे हैं, ये कभी भी, आप ध्यान से सुनिएगा, ये कभी भी डेसिमल में नहीं होंगे, राउंड फिगर में 2.4 नहीं होंगे, ये रॉन्ग है, गलत है ये, या 2.5 नहीं होगा, ये हमेशा राउंड फिगर में 2, 4, 6, 3 इस तरह से होंगे, नेवर इन डेसिमल। हाँ, जो हम यह माप रहे हैं इंचेस में या सेंटीमीटर में, इनमें पॉइंट में आ सकती है। तो अब हम इसे कैसे कन्वर्ट करेंगे? आपको सिद्धांत याद होगा, मैथ्स में टेंथ लेवल पर भी आपने निकाला होगा। अगर सात पॉइंट पिचासी मील शो होता है पाँच इंच से, इसको विपरीत पकड़ना पड़ेगा हमें, इसे ऑपोजिट पकड़ना पड़ेगा इस क्रम में। अगर सात पॉइंट पिचासी मील प्रदर्शित होता है पाँच इंच से, तो एक मील प्रदर्शित होगा पाँच बटा सात पॉइंट पिचासी इंचेस। तो आठ मील प्रदर्शित होगा सात बटा सात, पाँच बटा सात पॉइंट पचासी इंटू आठ, जिसमें हमें प्रदर्शित करना है, क्योंकि राउंड फिगर आप सात भी ले सकते हैं और आठ भी ले सकते हैं। तो ये प्रदर्शित होगा पाँच पॉइंट एक इंचेस से। ऐसे में आप क्या करिए, पाँच पॉइंट एक इंच की रेखा खींचिए और इस पाँच पॉइंट एक को बराबर कितने हिस्सों में बांट सकते हैं हम, क्योंकि हमें यहाँ पर आ, हमें जो प्रदर्शित करना है वो आठ प्रदर्शित करना है। तो हम यहाँ पर इनको क्रमशः जो बराबर भागों में बांटेंगे, चूँकि यहाँ पर इन्होंने प्रदर्शित किया है, एक भी दिखाया है, दो भी दिखाया है, तीन दिखाया है, चार दिखाया है, पाँच दिखाया है, छः दिखाया है और ये वाला हिस्सा दो भागों में है। तो हम चाहें तो पाँच टुकड़े ही कर सकते हैं। तो पाँच पॉइंट एक इंच को हम बराबर चाहे तो पाँच पाँच भागों में इसलिए नहीं बांट सकते क्योंकि हम आठ को भी, इन दोनों को हमें बराबर टुकड़ों में बांटना पड़ेगा। आठ मील को हम डिवाइड, क्योंकि डेसिमल में नहीं आ सकता, तो हम इसे दो से डिवाइड करके चार हिस्सों में भी बांट सकते हैं, या हम इसे जैसे जिस तरह से दिखाया गया है इसमें कि हम दो, चार और छः इस तरह से इसमें पाँच पॉइंट एक मील के प्रदर्शन कर सकते हैं। इसमें हर एक को भी आठ टुकड़े किए गए हैं इसमें, ताकि आठों हिस्सों को दिखाया जा रहा है, लेकिन ये आइडियल नहीं मान सकते। तो आप इसे दो माइल्स का डिवाइड करके, दो से डिवाइड करके चार टुकड़ों में भी बांट सकते हैं। तो पाँच पॉइंट एक को भी हमें उतने ही डिजिट से डिवाइड करना पड़ेगा। अगर हम आठ को चार टुकड़ों में बांटते हैं तो पाँच पॉइंट एक को भी चार ही विभाजन में करना होगा। फिर यहाँ पर हर एक जो डिवीज़न पर करने पर आ रहा है उस पर हर एक पे हम मार्क लगाएँगे और हम वहाँ पर उसको उसी अनुरूप प्रदर्शित करेंगे। यहाँ पर दो, चार, छः और ये रिमेनिंग जो पार्ट है हमारा वो बचे हुए दो का होगा। लेकिन यहाँ पर चूंकि आठ भागों में बांटा गया है तो हम इसे एक एक मील का हो गया, आठ ही भागों में बांट रहे हैं, तो इसे भी आठ से डिवाइड कर रहे हैं, इसे भी आठ से डिवाइड कर रहे हैं। तो पाँच पॉइंट एक इंच को आठ भागों में बांटने पर जितना इंचेस में डिविजन्स आएंगे उतने ही हमें यहाँ पर इंच में लाइन लगानी होगी और उन पर क्रमशः वन टू थ्री फोर जैसा इस वाली स्केल में दिखाया गया है वैसा हमें प्रदर्शित करना होगा। तो आशा करती हूँ ये चीज़ आपको समझ में आई होगी। जो बेसिक रूल्स हैं वो ये है कि जो मापनी जो हमें दी गई है निरूपक भिन्न, उसको पहले हम साधारण कथन में बदलेंगे और फिर हम देखेंगे कि अगर सेंटीमीटर में है तो उनको भी पंद्रह सेंटीमीटर कितना शो करेगा उसके हिसाब से मल्टीप्लाई करेंगे। अगर इंचेस में है तो एक इंच या पाँच या छः इंच कितने को प्रदर्शित करेगा, उस हिसाब से उसे माइल्स को या फरलॉन्ग्स को जो भी डिजिट्स दी गई है उसे कन्वर्ट करेंगे। दूसरी बात इसका राइट कॉर्नर पर जो डिविजन्स है वो मेजर यूनिट को दिखाएगा और लेफ़्ट कॉर्नर पर उसके सब डिवीज़न को दिखाएगा। तीसरी बात, इन पर जो रीडिंग आएगी, जो धरातल पर दूरियाँ प्रदर्शित होंगी वो कभी भी डेसिमल या दशमलव में नहीं आएँगी, ये बात विशेष ध्यान रखिए। तो कुछ आप अपनी फ़ाइल में कम से कम दो शीट्स इनकी बनेंगी हमारी साधारण आलेखी मापने की। एक आप बना लीजिए किलोमीटर और एक मीटर का भी बना सकते हैं। तो ये ऊपर और नीचे आप दोनों, जिसमें मीट्रिक प्रणाली बना लीजिए, दो एग्जाम्पल मीट्रिक के, और अगली शीट पर दो एग्जाम्पल इंच प्रणाली, ब्रिटिश प्रणाली के बना लीजिए, जो आपको पहले दी गए उनमें से कोई उठा लीजिए दोनों। और यहाँ पर मैं आपको दो प्रश्न और दे रही हूँ। एक अनुपात दो लाख पर निरूपक भिन्न पर माप, एक साधारण आलेखी मापनी बनाइए जिनमें जो डिस्टेंसेस हैं, दूरियाँ हैं, इंच और मील में पढ़ी जा सके। इसी तरह से दूसरा है एक अनुपात दस लाख दस लाख आर एफ पर एक साधारण आलेखी मापनी की रचना कीजिए जिसमें दूरियाँ किलोमीटर और हेक्टोमीटर में पढ़ी जा सके। तो आशा करती हूँ इनके, इनका आप कंस्ट्रक्शन कर लेंगे और अपनी फ़ाइल का काम आप कर लेंगे। Thank you and take care.